भारत माता की भारत माता की नाम दे आणि माराप्स चा सर्व बंदु भगिनिना गुडी पड़वाच्या खूप खूप सुपैच्चा अब पड़वाच्या एक धिवस आधी यतिया लोग आणि आज पड़वाच्या सुप धिवसी में आपना सिजवाना बेटू सब्लो हाई जमारा कूप आन हतो मैं पर विराजमा यहां के लुख प्रिय मुक्तमंत्री हमारी पार्टी के अध्याश्य सिवान दानुवे जी सिवान राम्दास अठोले जी सभी हमारे उमेनवार सभी वरिष्ट नेता गांड भाजपास सिवते ना महा यूति के सभी वरिष्ट मानुभाव और विशा और संज्ञा में पढ़ारे भूए नांदेड के मेरे प्यारे धाई और मैं मा रेडू का देवी की आशिर्वाप नाप्त भुमी गुरु कोविन सील जी की निर्मान स्थरी तक्त सचखंड स्रीह जूर अब चल नगर साहब की धरती को मेरा शत शत नमान यही वो जगह है जिसने बाबा बंदा सी पाजू को गड़ने में बहुत बड़ी भूमिक आने भाई थी साथ योग गुड़ी पड़वा के स्ववित्र दीन एक बार फिर आप सभी को महाराष्ट के सभी भाई बहनों को मैं नमन करता हूँ आभार व्यक्त करता हूँ आप सभी के सहयोग से ही ये प्रधान सेवर पूरी निष्ट्रा और इमानदारी के साथ एक सबरद्ध सुरक्षिक नए भारत का निर्मान विड़ा उठा पाया हूँ साथियों हम जिस नए भारत का निर्मान करना चाहते हैं उसका वीजन स्पस्ट है लेकिन कॉंग्रेज भारत को कहा ने जाना चाहती है ये भी देश के सामने अब आ गया कॉंग्रेज और उसके साथी भारत में दो प्रधान उतनी चाहते हैं एक दिल्ली में और दूसरा जम्म किश्वीर में मैं जड़ा नाम लेट के मेरे भाईयों मेरे को कूछना चाहता है ये कॉंग्रेज के महा गठबंदन के साथी जम्म किश्वीर के पूर्व मुक्मंत्री ओमार दुरा उनके पिताजी खार गठबंदुरा पुले आम कह रहे हैं कि देश में दो अप्रधान मत्री हो लेट है मैं आप से पुछना चाहता हूँ क्या आपको ये मंजूर है आप आज कश्वीर तक जाने चाहिए क्या आपको ये मंजूर है कॉंग्रेज जम्मू कश्वीर से आफ़ता का कानू हटाएगी ताकि आपकों के सामने हमारे जमान लाचार हो जाए वो जूठे केश्वा में उलट जाए क्या कॉंग्रेज का ये मादा आपको स्विकार है क्या किसी हिंदुस्तानी को स्विकार हो सकता है देश का कोई भीर जमान इसको स्विकार कर सकता है कॉंग्रेज पाकिस्तान से पैसे लिका देश में अलगाव प्यादा करने वालों से बाचीट करना चाहते हैं क्या ऐसी बाचीट आपको मंजूर है? क्या कॉंग्रेस फाप कर रही है नहीं कर रही है? कॉंग्रेस बारत के पुपड़े पुपड़े चाहने वाले देश द्रोजों से जुड़े कानून को हटा कार उनको फूला लाइसन देना चाहते हैं क्या नांदेर को महाराश्च को ये देश द्रोज का कानून हटाना मंजूर है क्या? मंजूर है क्या? भाई और बैनों कॉंग्रेस प्रोजों ने जो ये ड़कोसला पत्र बनाया है इसकी निव तो उसी दिन पड़ गई थी जब सर्जिकल फ्राइक को लेका इन्होंने देश के भी जवानों के सामने सवाल पाया है जब एर फ्राइक के इन्होंने समूत मांगे थे जब इकीस पार्टियों की महा मिला उट्डे मोदी के खिलाब निल्ला प्रस्ताव पारिद किया था बात क्यों की अजब सुकी है आज देश में जो हालाथ है चाहिए वो कश्मीर के हालाथ हो आकनवाद हो नकसलवाद हो अलगावाद हो ये आज कॉंग्रेस की लगाई हुया है NGA की सरकार उसको भुजाने में चुटी है लेकिन कॉंग्रेस और उसके महा मिलावटी साथी उस आफ को और बढ़काने के लिए साजी से रख रहे है साथ वा आकनवादी नहीं देश में प्रस्टाचार को बढ़ाने वाली और उसे पामने पुस्टने वाली भी कॉंग्रेस ही रही विशेश थौर्ट पर सेना से जुड़े देश की सुरक्षा से जुड़े काम में मिलने वाले दलाई को इनको खासी पसंद है जितना बड़ा सोदा उतनी जादा मलाई जीब गोटाने से लेकर बॉफोर्ट से लेकर हेलिकोप्टर की दलाई तर इन्होंने बहुत खुब जंडे गाणे माया बहना इतनी के जिस मिशेल मामा को नामदारों ने बगा दिया था उसको और उसके दुश्रे साथों को ये चौकिदार दूबे से उठाकर लाया अब कोट में जो अरोप पत्र दायर किया लेगा है उसमें उसने साफ साफ पताया है कि हेलिकोप्टर की दलाली किसने खाई है सोचिए एक परिवा एक बेटा, एक धरबारी तमाम राजदार और एक मामा बाहिर बेनों, 2014 में आपके एक वोट में इन सब को कड़गर में लाकर के खड़ा करिया अब दो हजार उने में आपका एक और वोट उन्हें असरी जगर पर पहुंचाएगा आने वाले समय में देश का बरसो पुराना इतजार खत्म होने वाला है भाई और बेनों, कॉंग्रेस के कारणा ने पीडी गर पीडी एक जैसे ही रहे बलकि वरस्ता चार ही कॉंग्रेस में बिलासत है आज नामदार परिवार जमानत पर पहार है और कई पुर्वमंत्री कॉंट के चरे के चक्कर नजार रहे ऐसे ही कारणाओं के चल्दे कॉंग्रेस पिश्टी बार चब्वाली स्जी को पर्प्नोटी और इस बार संकट और गंबीर है उनके लिए साथ यों ये पहनी बार देख रहा हूँ कि पाँच बर्स बाद भी जनता में विपस्ट के प्रती, कॉंग्रेस के प्रती, एंसी के प्रती शरत्वबार की प्रती, उनका जो गुस्सा है वो गुस्सा जरादी कम नहीं हो रहा हूँ इस गुस्से ने कॉंग्रेस में अपका तफ्रीम बचाती है हाँ यह है कि कॉंग्रेस के नामदार ने माइक्रोस्कोब लेकर भारत में एक ऐसी सीट खोची है जहां पर वो मुकाबला करने की ताकत हुचा है सीट भी ऐसी जहां पर देश की मैजोरिटी मैनरिटी है मुकाबला की ऐसा जहां जाते ही विरुद जनको कल देगा कि मैं आपके विरुद में कुछ नहीं कूँगा मैं भी नामदेर में हो लेकिन अमेरिटी के लोगों से कमूगा कि इसे याद रखे अपना ही अपमान भी याद रखे साथियों ये जो नई सीप नामदार एक भोड़ी है वहाँ पर कॉंग्रेस की क्या सिप्वी है ये उन तस्वीरों से पता चलता है सोशल मेडिया में खूब चलता है जब नामदार वहाँ की सड़कों कर निकले थे आपने तस्वीरे देखी है क्या सोशल मेडिया में देखा है ना कॉंग्रेस का च्छुड़ा की स्कौने में है गूनना पड़ता था कॉंग्रेस के राश्ट्री अग्रिस्ट का जुलूस और कॉंग्रेस का जुड़ा खोजना करता रहा ये खाल है कॉंग्रेस साथियों कॉंग्रेस की हालत टाइटेनिक चाहाँज की तरह है ये हर एक नए दिन के साथ दुपती ही जाना है कॉंग्रेस के साथ जो जो इस चाहाज में पैठा था वो एनसीपी की तरह या तो खुद भी तुपरा है या उचुद रूट कर गए बच्चान बचाने के भाण जो आपके पडोस में हिंगोली से कामे सांसत मोद है देपी इस बार जुनाव नहीं लग रहे है सरत पवाज इस बार जुनाव नहीं लग रहे है उनके सिपा सारा प्रफुल पत्रिल भी जुनाव से भाण चुके हैं साथ्यों ये सभी महान भाव एक-एक करके मैदान छोड़ रहे हैं महरास्ट में कॉंगरेस इतनी कमजोर हो चुकी है कि उसके पास जितनी संख्या में विडायक है उससे जादा तो गुट बने हुए हैं जब आपमें आपस में ही भीड लर भीड रहे हैं जब इस तरह की महामिलापवज हो तो क्या ये दल महारास्ट का भ़ला कर पाएंगे वो अपने विकास की सोचेंगे या फिर महारास्ट के विकास की यहां महाराष्ट में लोगों ने किस तरह एक आदर्स सुचाईटी बनाने की कोशिश ने थी शहितों के परिवार को दोखा दिया था इससे तो नाम्देर और पूरा भारत भनी भाती बज़ची था आप जानते हैं ना वो कौन है पता है इस तरह के फोटानों पर नजर रखने के लिए ही हमारी सरकान ने देरा कानून बनाया एक ऐसा कानून जिसकी बज़़ा से गर खरिदे मानों की कमाई सुरक्षिद हुई है उनकी पचत सुर्चिद हुई है देश भर में हजारों प्रोजेक अब रेरा कानून से रज़़श्टर है और पहले जिस तरह से काले धंका खेल होता था वो भी कम हुआ है इसका दहुत बड़ा फायदा हुआ है मत्यमबर नव ज़़़ानों साथ्यों एंगिये सरकार ने पांच लात रुपे तक की आए पर इंकम प्रेक्श जीरो करने का जो निलने लिया है वो भी नव ज़़़ानों के लिए बड़े फायदे लेकर आए गर्द खर्च के लिए अपने कारियों के लिए अब उनके पास जादा पैसे बच रहे लेकिन मैं देश के नव ज़़़ान को मद्यमबर को कॉंग्रेस की साजिस से फिर से आगाव करना चादा कॉंग्रेस देश साफ कर दिया है कि वो देश के मद्यमबर को स्वार्थी मानते हैं लाल्ची मानते हैं इसलिए वो मद्यमबर पर पैस का प्राफोज दाने का इरादा लगती है इतना टैक्स कि मद्यमपर्ग की करकमर तूप जाना है भागि पहलो आज मैं अनुबों से कह सकता हूं अगर देश को चलाने में सबसे बड़ी ताकत कहीं से मिलती है तो मद्यमपर की प्रिवार से लिए वो काईदे कानुन का कानुन करते हैं वे सरकारी खजाने में अपने से जो भी बतायत देते हैं और इसी से देश चलता है ये कॉंग्रेस पार्टी मद्यमपर को अपना दुश्वन अनुए आप हरा हो जाएगे अभी कॉंग्रेस का एक ड तकोसला पत्र आया आने वाले पांच साल में उनके क्या मनसूबे है उसका सारा उसमें लिखान है पूरे मैनिफेस्टों में उनके पूरे तकोसला पत्र में एक बार भी मद्यमपर शब्द नहीं है भाई भेनो ऐसी कॉंग्रेस को आप माप कर सकते हैं क्या इसलिए कॉंग्रेस से सतर नहीं चौकिदा की तरह चौकन ने रहे साथ्यों कंग्रेस के इत्यास को देखेंगे तो एक मैंटन दिखाई देते हैं जब ये पार्टी सिक्रट में आती है तब जूचे बादों का एक पिटा खोल देखेंगे और बाद में कजनी बन जाती है 2009 में इनों ने कहा कि किसानों के गर पर आकर समर्थन मुल्य पर अनाज खरीजा जाया अरे गर को थोड़िये मंडी में भी वो अनाज नहीं खरीज़ पाई ये बीजेपी सिर्फेना एंडिये की सरकार है जिसने लाज़त का देल गुणा समर्थन मुल्य देले का बादा खुरा है ये एंडिये की सरकार है जिसने लेश के 12 करोड किसानों के खाते में हर साल 75,000 करोड पे सीधी जबान कराने का काम शुद गिया साथ में कॉंग्रेस वाले हर जखोसला पत्र में किसान को सीचाई से जोड़ने का बादा खुरा है लेकिन इतकी लटकाई 99 बड़ी सीचाई पनियोजनाओं को हमारी सरकार देजी से पुरा इन्होंने गरीबों को आरशन देने का भी पादा किया था लेकिन उसके बाद फिर गजनी हो गए सामान ने वर के गरीबों को दस प्रतिशत आरशन देने का काम किया तो ये चौकीदार ने किया वो भी बाकी किसी भी वर का हच्ची ने बना कोई भी छेचार किये बिना किसी के हच को चुछ हुए बिना सारे समाज में प्रेम और सर्भावगा का बाता को बना रिखते हुए कितना बड़ा फैसला हम दे कर लिए बाई और दिनो कॉंग्रेस अपने फोर्ट में के लिए ही काम करती है और चौकिदार की सरकार सबका साथ सबका दिकास के लिए काम करती है OBC कमिशन को समयदारिक कर जा देने का काम कॉंग्रेस नहीं कर पाया आपके चौकिदार की सरकार ने उस काम को भी पुटा जो इसी तरह मंज़ारा समाथ को कभी कॉंग्रेस ने याज नहीं किया NDA की महायुति की सरकार ने ही इस वर्ष के बज़ेद में घुमन को समुझाई के लिए पहली बार वेलफेर डेवलप्मेंट बॉर्ड बनाने का फैसला किया साथियों कॉंग्रेस वर्ष महा मिलावटी अपने स्वार्थ के लिए जाती पंद और संप्रदाय कोई भी खेल खेल लेते हैं करना कर चुराओं के दरवां सिर्फ वोट के लिए इन्हों ने लिंगायत समाज के साथ क्या किया ये हम भूले नहीं है पवित्र करतारपुर साथ परिडर के साथ इन्हों ने क्या सियासत की ये भी आप बलिमा की जानते हैं बटवारे के समय अगर कॉंग्रेस चाहती तो हमारे गुरूरों की दरोहर करतारपुर साथ हमारे पास ही रह सकता था लेकिन सिर्क 3-4 किलोमेटर की ही दूरी से घुरू साथ के परिडर साथ को इन्हों ने दूर कर दिया कब अगर कॉंग्रेस की नीती सही रहती तो आज पाकिस्तान में करतार कुछ साहब न होता और नहीं पाकिस्तान को ये खेल खेलने का होका नहीं जिसी तरह नाम्डेर अमुक्तर साथ से सीदी हराई मार्च से जोडने की आज भी कौंग्रेस एन्सीपी की सरकारों को कभी नहीं दिया और एन्सीपी के नेता तो एवियेशन मिलिस्टर में हुआ करते हैं मुख्यमत ने उनके यहां हुआ करते हैं लेकिन न कमें उनको नाम्डेर साथ और अमुक्तर साथ को चोडने की इच्छाबागा पुडान योजना के जरिये ये काम भी हमारी सरकार ने किया किसानों से पंदरा गुना दाल की खरीदों या प्रधान मुक्तरी स्रमियों की मांदन लोजना से यहां के कामगारों को पेंशन जुरक्षा कॉंग्रेस एंसीपी की सरकारों ने कभी नहीं सुच यह काम भी हमारी सरकार ने किया लायो तहरो यह भी हमारी सरकार का सोपागे रहा यह उसे गुरू कोवेंसी के 350 में प्रदास्ट पर रखो देश और दुनिया में भग्र तरीके से मनाने का आउसर में इसी तरह इस्वास गुरू नानम देव जी के 550 वी जन्म जैन्पी को भी हमने दुनिया भर में दून से तुमधाम से मदन मनाने की तयानित साज़ों देश की आस्ता देश की संसुति के सवरक्षण और सम्मान के पती एंडिये की सरकार ये चौकेदार पुरी तरह पती बनाएं 2014 में आपके वोट के कारण हम दसकों पुराने गड़ों को भर पाएं 2019 में आपके वोट से विकास का हाईवे बनेगा 2014 में आपके वोट के कारण पुराने भारत के काम करने के तौर करीपर में पढ़ला आए 2019 में आपके वोट से हम एक नया भारत बनाने की दिस्था में आजे बढ़े है 2014 में आपके वोट से डिजीटल इंडिया से आपके जीवन को आसान बनाया 2019 में आपके वोट से दीजीतल इंडिया हमारे मेकिन इंडिया और रोजवा मिलमा का मजबुद आखार मने 2014 में आपके वोट के कारण आतंगबाद को मुह तोड़ जबा मिला 2019 में आपका वोट आतंगबाद को खत्म करने में एक बहुत बड़ी भूनिका जबाए आने वाली अठारा एक्रीम को कमल के फूल के सामने बटन दबाकर आप इस चौकी धार को और मजबूत करेंगे इसी विश्वात के साथ मैं आप सब का आभार वेक्ते करता हूं और मैं आपको विश्वात जलाता हूं आप जब त्मन के खूल कर बटन दबाएंगे तो आपका वोट सीधा सीधा मोगी को मिलने वाला है आपका वोट सीधा सीधा मुझे दे लिए वाला है आज लिए आज विट्री बड़ी काजाद में आप में आशिर्वात लेने के आए हैं मैं आपका अभार वेक्ते करता हूं मेरे साथ बोलेंगे मैं कहंगा मैं भी आप कहेंगे चोपिदा मैं भी मैं भी मैं भी गाउं गाउं है सहार सहार है बच्चा बच्चा बड़े बुजुर्वी माता बहने गर गर में थेख खलगान में आप बगान में देश के अंदर सरहत पर भी डॉक्टर इंगिनियर शिक्षप प्रपेजार लोग्षप पतरकार कलाकार भी किसान कामगार भुकांदार भी वकी व्यापारी भी चाक्र चाक्राइबी व्याइब भायुभना साड़ा बेश चाकेदा सवासो करों देश वासी पर भी भार्टी जन्ता पार्टी और हमारी महाईटी को विजयी बनाईए मेरा थार भुदी भारत माता की भारत माता की और को धन्यवाँ अबार भारत माता की तो न्युक्ते और कि विजया गरी भारत माता की गरी वासी ने अबार्टी तो भारत माता की तो आखेवड़ू नरेंद्रा जिपादी तुपागे बड़ो देश का चोकी दार कैसा हो तुमावे तुमावे बड़ो